हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार साथियों, UPSC PYQ mains की जो सीरीज़ है उसमें जीएस पेपर थ्री का economy का सेगमेंट हम लोग पर लेक्चर वाइज डिस्कस कर रहे हैं और इसमें आपने देखा होगा कि अब तक हम लोग 11 लेक्चर्स कर चुके हैं। आज इसकी श्रृंखला में 12वां लेक्चर है और आज का हमारा जो टॉपिक है वो आर्थिक नियोजन और नीतियां हैं। तो आर्थिक नियोजन और नीतियों से संबंधित जो प्रश्न पूर्व के वर्षों में आए हुए हैं आज उन पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले प्रारंभ करते हैं, क्या प्रश्न पूछे गए हैं। तो अगर आप देखें इन प्रश्नों की फ्रीक्वेंसी क्या है तो वर्ष 2024 में पूछा गया है, 18 में पूछा गया है, 15 में पूछा गया है। तो इसमें बहुत ज़्यादा प्रश्न बार-बार नहीं पूछे जाते रहे हैं, लेकिन इस वर्ष इस पर प्रश्न आया है। तो आर्थिक नियोजन और नीतियों से संबंधित प्रश्नों में हम पहला प्रश्न देखते हैं जो प्रश्न आपसे पूछा गया है इसी वर्ष के मेंस में, वो यह है कि सॉरी वो यह है कि भारत में श्रम बाजार सुधारों के संबंध में चार श्रम संहिताओं के गुण और दोषों की विवेचना कीजिए। इस संबंध में अब तक क्या प्रगति हुई है यह बताइए। तो आपसे सीधे-सीधे ये पूछा जा रहा है कि जो चार लेबर लॉज लाए गए हैं उनमें क्या अच्छाइयाँ हैं और क्या कमियां हैं, उनके बारे में बताने के साथ-साथ आपको ये भी बताना है कि अब तक इसकी वर्तमान में क्या वस्तु स्थिति है, क्या स्टेटस है। तो प्रश्न को तीन पार्ट में आपको देखना है। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है और इंट्रोडक्शन में बेसिक जनरल इंट्रोडक्शन देंगे कि क्यों श्रम सुधार हमें चाहिए थे और श्रम सुधार किस लिए हमारे लिए फायदेमंद हो सकते हैं। इसके बाद आप मेन बॉडी में आएंगे, श्रम संहिताओं के फायदे बताएंगे, अच्छाइयाँ बताएंगे, समस्याएं बताएंगे और फिर आप बताएंगे कि इसमें क्या स्टेटस है अभी तक। उसके बाद आप एक निष्कर्ष देंगे और बताएंगे कि हमारे विकसित भारत के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए हमें श्रम सुधारों की आवश्यकता है। हमारा श्रम सुधार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा भविष्य में भारत को बनाने के लिए, एक औद्योगिक हब बनाने के लिए, मेक इन इंडिया की सफलता के लिए, स्किल इंडिया की सफलता के लिए। आप इस तरीके से एक भविष्य की ओर देखता हुआ निष्कर्ष दे सकते हैं। तो प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन दीजिए और बताइए कि हाल के वर्षों में भारत में श्रम बाजार सुधार सरकार के बहुत ज़्यादा फोकस एरिया में रहा है। चार श्रम अधिनियम जो लागू करने का उद्देश्य है वो मौजूदा श्रम कानूनों को सरल और कारगर बनाना है ताकि कारोबार करने में आसानी हो और नियोक्ताओं और कर्मचारियों दोनों के लिए अधिक अनुकूल माहौल बनाया जा सके।
अब आप बताइए इनके क्या गुण हैं, इनके क्या अच्छी चीज़ें हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि जो श्रम कानून है उनका सरलीकरण किया गया है। कई सारे श्रम कानून जो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड थे, आसानी से समझ नहीं आते थे, उनको ठीक किया गया है, आसान किया गया है, इजी टू अंडरस्टैंड किया गया है। कई सारे कानूनों को ख़त्म करके चार कानून ही केवल रखे गए हैं। तो बहुत सारे जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ क्रिएट होते हैं, बहुत सारी जो जटिलताएं क्रिएट होती हैं, वे नहीं होंगी। नियोक्ताओं और श्रमिकों के बीच के लिए अधिक स्पष्टता इन कानूनों में दी गई है। नियोक्ताओं के अधिकार, कर्तव्य, जो श्रमिक हैं उनके अधिकार, कर्तव्य, पार्टिसिपेशन, ये सारी चीज़ों के बारे में स्पष्ट जानकारी दी गई है। इसके साथ साथ नियुक्ति और बर्खास्तगी में आसानी होगी। अपॉइंटमेंट के लिए भी बहुत प्रोसीजर नहीं है, बर्खास्तगी को भी आसान कर दिया गया है। तो ये इजी करने के लिए प्रक्रिया को किया गया है और इन सब के द्वारा सबसे महत्वपूर्ण रूप से कॉन्ट्रैक्चुअल जो एम्प्लॉयमेंट है, जो अनुबंध रोजगार है, उसको भी बढ़ावा दिया जा रहा है। औपचारिकता को प्रोत्साहन दिया जा रहा है, यानी कि औपचारिक रोजगार को प्रोत्साहित किया जा रहा है। इन संहिताओं के माध्यम से अनौपचारिक श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा जैसे लाभ प्रदान करने वाले औपचारिक क्षेत्र में लाना है, जिससे अधिक से अधिक औपचारिक रोजगार सृजन को बढ़ावा मिले। सामाजिक सुरक्षा कवरेज भी इसके अंतर्गत दी जा रही है। व्यापक सामाजिक सुरक्षा कवरेज जाल इसके अंतर्गत लाया जा रहा है, जिससे भविष्य निधि, ग्रेजुएटी, स्वास्थ्य लाभ, सामाजिक सुरक्षा लाभों का विस्तार अधिक से अधिक श्रमिकों तक होगा। क्योंकि अगर फॉर्मलाइजेशन ऑफ लेबर हो गया, जो लेबर है, जो श्रमिक है, उसको औपचारिक तौर पर आपने एडमिट किया तो आप उसको सामाजिक सुरक्षा में भी लाएंगे। गिग economy में काम करने वाले श्रमिकों को भी इसके लाभ प्राप्त हो। ठीक है। अब चुनौतियां क्या हैं, कमियां क्या हैं, समस्याएं क्या हैं। पहली चीज है कि श्रमिक सुरक्षा में कमी है। श्रमिक सुरक्षा में कमी का मतलब सबसे पहली समस्या आएगी कि नौकरी, जब आपने कह दिया कि नौकरी से निकालना आसान हो जाएगा, वो प्रक्रिया सरल कर दी गई, तो नौकरी की सुरक्षा संबंधी जो चिंताएं हैं, जो समस्याएं हैं, वे तो अपने आप सृजित हो जाएंगी। ठीक है, तो इससे क्या होगा, निकालना आसान होने से श्रमिकों के मन में असुरक्षा पैदा होगी और विशेष रूप से छोटी फर्में जहां रोजगार सुरक्षा कानूनों में ढील दी गई है। दूसरी चीज, जब आप श्रमिकों को ये शक्ति ही नहीं देंगे, वे सौदेबाजी नहीं कर सकेंगे, तो उन्हें आसानी से निकाला जा सकेगा, संघ बनाया नहीं सकेंगे। तो वास्तव में क्या होगा, जो मजदूरों की सामूहिक सौदेबाजी की शक्ति है, जो वो ग्रुप बना लेते हैं, जो वो मजदूर संघ बना लेते हैं, उनसे वे अपनी बातें मैनेजमेंट से आसानी से मनवा पाते हैं। ठीक है, तो जो श्रम संघ है वो ये मानते हैं कि ये वास्तव में ट्रेड यूनियन विरोधी है कानून, और वह ट्रेड यूनियन पर जो प्रतिबंध लगा रहे हैं उससे जो कलेक्टिव बार्गेनिंग की पावर है, जो सामूहिक सौदेबाजी की शक्ति है उसे वो कमज़ोर कर रहे हैं कानून। इसके साथ साथ इसके कार्यान्वयन और अनुपालन में भी चुनौतियां हैं, यानी कि ये कार्यान्वयन के लिए इसकी क्षमता कम है, विशाल अनौपचारिक क्षेत्र है भारत में और अलग अलग राज्य हैं जहां पर अलग अलग तरीके की परिस्थितियां हैं, तो भारत में इसको संपूर्ण तौर पर लागू करवाना एक बड़ी चुनौती है। और इसमें लघु उद्यमों पर अत्यधिक बोझ बढ़ जाएगा क्योंकि बड़ी कंपनियां इन सुधारों से लाभ प्राप्त होगा, लेकिन उच्च और मध्यम आकार के उद्यमों को अतिरिक्त अनुपालन लागतों से जूझना पड़ सकता है, क्योंकि अब उन्हें कई सारे भुगतान भी करने पड़ेंगे, अपने श्रमिकों के लिए भी आपको सुरक्षा देनी होगी, तो अब उनके लिए खर्चे बढ़ गए। हालांकि बड़ी कंपनियों को इसमें लाभ होगा क्योंकि बड़ी कंपनियां अपनी मर्जी से अब हायर एंड फायर कर सकेंगी और सुविधाएं तो वो वैसे भी उन्हें देनी होती हैं जो मिनिमम वो देती हैं। ठीक है, अब तक क्या प्रगति हुई उसको देखें तो सबसे पहली चीज़ ये है कि कानून पारित हुआ लेकिन इसके कार्यान्वयन में देरी हो रही है। ये 2020 में संसद द्वारा पारित हो गया था, लेकिन ट्रेड यूनियन के विरोध और विभिन्न हितधारकों के चल, साथ चल रही बातचीत के कारण कार्यान्वयन में इसके देरी हुई। राज्य स्तरीय विविधताएं हैं क्योंकि राज्यों को श्रम संहिताओं के अंतर्गत अपने स्वयं के नियम बनाने होंगे और राज्य इस संबंध में पूरी पूरी तरीके से केंद्र के लाइन पर नहीं चल रहे हैं। दूसरी चीज़, इसका विरोध हो रहा है। मैंने जैसा आपको बताया कि ट्रेड यूनियन और श्रमिक संघ जो हैं वो विरोध कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि ये हमारे हित में नहीं है। ठीक है, और अभी भी इसके रिजल्ट्स आने बाकी हैं, अभी इसके प्रॉपर रिजल्ट्स आने बाकी हैं कि हमें पता चले कि इसकी क्या स्थिति है। ठीक है, तो इस प्रकार अब आप इसका एक निष्कर्ष दे दीजिए और निष्कर्ष में आप बताइए कि ये जो चार श्रम संहिताएं हैं वे भारतीय श्रम कानूनों को आधुनिक बनाने, अधिक समावेशी और न्यायसंगत श्रम बाजार बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। मौजूदा कानूनों को सरल और सुव्यवस्थित करके इन संहिताओं का उद्देश्य व्यापार करने में आसानी को बढ़ावा देना है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देना है, श्रमिकों के अधिकारों की रक्षा करना है और सतत आर्थिक विकास के लिए अनुकूल वातावरण बनाना है। तो इस प्रकार आप सारे प्रश्नों को उत्तर दे सकते हैं। अब आते हैं प्रश्न नंबर दो को। प्रश्न नंबर दो कह रहा है कि भारत में नीति आयोग द्वारा अनुसरण किए जाने वाले सिद्धांतों सिद्धांत इसके पूर्व के योजना आयोग के सिद्धांतों से किस प्रकार भिन्न है। तो अब आपसे बिल्कुल सीधा प्रश्न पूछा जा रहा है, ये वर्ष 2008-18 का प्रश्न है और आपको नीति आयोग और योजना आयोग के जो अलग अलग सिद्धांत और व्यवहार हैं, सिद्धांत ही केवल पूछा है लेकिन आप उसमें व्यवहार मतलब ढांचा और आदि चीजों पर भी चर्चा करते हुए दोनों के अंतर को बताइए। तो ये प्रश्न है। शुरुआत में इंट्रोडक्शन देंगे, इंट्रोडक्शन में आप बताएंगे कि नीति आयोग क्या है, कैसे बना, क्या किस लिए बना, और फिर आप मेन बॉडी देंगे, दोनों के अंतर को स्पष्ट करेंगे, सैद्धांतिक तौर पर क्या अंतर है इस पर ज़्यादा बल देंगे।
इसके बाद आप निष्कर्ष देंगे और नीति आयोग की आवश्यकता को बताते हुए भविष्य में इसकी भूमिकाओं के संबंध में टिप्पणी करेंगे और नीति आयोग के कुछ कदम अगर आपको याद हों तो आप उसको इसमें अपने कंक्लूजन में इंक्लूड करें, जिससे ये पता चले कि आप बिल्कुल अपडेटेड भी हैं। ठीक है, तो चलिए इंट्रोडक्शन देते हैं। इंट्रोडक्शन में आप बताइएगा कि नीति आयोग जो है उसकी स्थापना 2015 में कार्यकारी प्रस्ताव द्वारा की गई थी। इसका गठन भारतीय नियोजन प्रक्रिया में बदलाव लाने के लिए किया गया। योजना आयोग कुछ मुद्दों से ग्रस्त था और विशेषज्ञों का मानना था कि योजना आयोग में संगठनात्मक और संरचनात्मक बदलाव की आवश्यकता है, जिसके परिणाम स्वरूप नीति आयोग की स्थापना की गई। ठीक है, अगर हम देखें आइडियोलॉजिकली देखें, अगर हम वैचारिक तौर पर देखें तो नीति आयोग योजना आयोग से काफ़ी अलग है, क्योंकि नीति आयोग का लक्ष्य नए भारत के लिए परिवर्तन को आगे बढ़ाना है। नीति आयोग के समग्र दृष्टिकोण से निर्देशित है, जो कि समावेशी, न्याय संगत और टिकाऊ है। तो नीति आयोग के सात मार्गदर्शक सिद्धांत हैं। नंबर वन, ये पीपल फ्रेंडली है, जनहितैषी है, पीपल वेलफेयर पर डिपेंडेंट है। सक्रियता, ये एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है, ये रिएक्टिव नहीं है, ये प्रतिक्रियात्मकता नहीं करता, समस्या आने पर हल नहीं, पहले ही समस्या को हल करने के लिए सक्रियता दिखाते हैं। भागीदारी, केंद्र की, राज्य की अलग अलग हितधारकों की भागीदारी को सुनिश्चित करता है। महिलाओं को सशक्त बनाने का इसका सिद्धांत है। सभी का समावेशन करना, समानता और पारदर्शिता, ये इसके प्रमुख सात सिद्धांत हैं, सात मार्गदर्शक सिद्धांत हैं। अब आप बताइए किस प्रकार से इन दोनों के बीच में, यानी कि योजना आयोग और नीति आयोग के बीच में अंतर है। सबसे पहले बड़ा अंतर है इस दोनों की संरचना में, क्या संगठन है, ठीक है। और संगठन आपको बहुत अच्छे से याद होगा, नीति आयोग और योजना आयोग दोनों के चेयरमैन तो प्राइम मिनिस्टर होते हैं, लेकिन नीति आयोग में क्या होता है, एक सीईओ होता है जो कि सचिव रैंक का होता है, इसे भारत सरकार द्वारा या प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त किया जाता है। आयोग में उपाध्यक्ष का भी एक पद होता है जो कि इसके साथ साथ पांच पूर्णकालिक और दो अंशकालिक सदस्य भी होते हैं, और चार कैबिनेट मंत्री इसके पदेन सदस्य के रूप में काम करते हैं। जबकि योजना आयोग में क्या था, एक उपाध्यक्ष होता था, एक सदस्य सचिव होता था और कुछ पूर्णकालिक सदस्य होते थे। सचिवों और सदस्य सचिवों की नियुक्ति सामान्य प्रक्रिया द्वारा की जाती थी। तो ये ज़्यादा क्लियरली डिफाइंड है, वेल ऑर्गेनाइज्ड है। दूसरी चीज, सहकारी संघवाद। योजना आयोग का दृष्टिकोण ऊपर से नीचे, यानी कि ट्रिकल डाउन वाला जो अप्रोच था, ठीक है, ऊपर से नीचे, और एक ही नीति सबके लिए उपयुक्त थी। मतलब वन फिट्स फॉर ऑल वाली पॉलिसी थी, सबके लिए एक जैसी नीति बना रहे हैं, चाहे यूपी है या तेलंगाना है, नीति एक जैसी है। जबकि नीति आयोग का दृष्टिकोण दूसरी तरह का है, ये बॉटम अप अप्रोच लेता है, यानी नीचे से ऊपर की ओर अप्रोच लेता है और बाजार अर्थव्यवस्था के साथ साथ राष्ट्रीय विकास की रणनीति तैयार करने का काम करता है। इस दृष्टिकोण में समय की को समय की जरूरत माना जा रहा है और नीति आयोग सभी प्रमुख हितधारकों के लिए योजना बनाने और उनके क्रियान्वयन को एकीकृत रूप में करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। तो सहकारी संघवाद के आधार पर कर दिया, फिर वित्त पर नियंत्रण को लेकर कर सकते हैं आप अंतर। देखिए वित्त पर नियंत्रण के मामले में अगर आप देखें तो योजना आयोग जो था वो राज्यों में वित्त के प्रदान करने, ग्रांट्स इन एड यानी जो अनुदान देने की स्थिति थी उस पर उसकी रिकमेंडेशन बहुत ही प्रभावशाली होती थी, सरकारें सामान्यतः उस रिकमेंडेशन को मानती थी, ठीक है। लेकिन जो नीति आयोग है उसका वित्तीय आवंटन में कोई भूमिका उसे नहीं दी गई है, ठीक है। राज्य को केंद्र से कितना मिलेगा, क्या मिलेगा, ये चीज के संबंध में नीति आयोग के पास कोई अधिकार नहीं है। अब संविधान और रिपोर्टिंग की बात करें, इससे पहले योजना आयोग राष्ट्रीय विकास परिषद को रिपोर्ट करता था और राष्ट्रीय विकास परिषद में आपके सारे मुख्यमंत्री वगैरह होते थे और केंद्र के सभी मंत्री होते थे। जबकि नीति आयोग में अपने अंदर ही एक बॉडी है जो अधिशासी परिषद कहलाती है। इसमें प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और राज्य, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और संघ शासित राज्यों के उपराज्यपाल सम्मिलित होते हैं। तो यहाँ पर इसको बाहर कहीं रिपोर्टिंग नहीं करनी है। इस प्रकार से इसके प्रमुख अंतरों पर हमने चर्चा करी। अब आते हैं सतत विकास लक्ष्य, सॉरी निष्कर्ष देते हैं और उस निष्कर्ष में हम क्या बताएंगे कि नीति आयोग ने सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक को विभिन्न मापदंडों पर अच्छा प्रदर्शन करने वाले राज्यों को तैयार करने और तदनुसार उन्हें रैंक देने का लक्ष्य बनाया है। यह अंतिम लक्ष्य विकास को प्राप्त करने के लिए स्वस्थ और प्रतिस्पर्धी संघवाद का निर्माण करेगा, जिसे पहले का योजना आयोग प्रक्रिया में लाने में विफल रहा। नीति आयोग के आने से योजना प्रक्रिया में एक आदर्श बदलाव आया है, क्योंकि इसके द्वारा अपनाए गए सिद्धांतों ने भारत को सहकारी और प्रतिस्पर्धी संघवाद को पोषित और समर्थित किया है। तो इस प्रकार से इसके प्रमुख अंतर आपने बता दिए। अब आते हैं प्रश्न नंबर तीन पर। प्रश्न नंबर तीन मेक इन इंडिया पर है और मेक इन इंडिया का प्रश्न क्या है? ये प्रश्न है वर्ष 2015 का। प्रश्न ये कह रहा है कि भारत में बनाइए, मतलब मेक इन इंडिया, भारत में बनाइए कार्यक्रम की सफलता कौशल भारत कार्यक्रम और अमूल श्रम सुधारों की सफलता पर निर्भर करती है। तर्क सम्मत दलीलों के साथ चर्चा कीजिए। ठीक है, तो बेसिकली ये कह रहे हैं कि मेक इन इंडिया जो है वो स्किल इंडिया और लेबर रिफॉर्म, इन दो पर डिपेंड करती है। आपको इसके संबंध में, इसके पक्ष में तर्क देने हैं। तो इंट्रोडक्शन में बहुत सिंपल है, आप मेक इन इंडिया को डिफाइन करिए क्या है, और अगर आप उसमें स्किल इंडिया और लेबर रिफॉर्म की लाइन को भी इंक्लूड कर लेंगे तो आपका इंट्रोडक्शन कंप्लीट हो जाएगा।
फिर आप मेन बॉडी में आएंगे और मेन बॉडी में आपको बताना है कि किस प्रकार से स्किल इंडिया यानी कौशल भारत और श्रम सुधार मेक इन इंडिया की सफलता का आधार बनेंगे और किस प्रकार से ये सहायक होंगे भारत में बनाइए कार्यक्रम के। इतना बताने के बाद आप निष्कर्ष पर आइए और मेक इन इंडिया को भारत के भविष्य के लिए महत्वपूर्ण किस प्रकार है वो बताते हुए अपने अपने उत्तर को कंक्लूड कर दीजिए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप बताइए कि इसकी सफलता किस पर डिपेंड करती है? स्किल इंडिया कार्यक्रम और श्रम सुधारों पर। स्किल इंडिया कार्यक्रम जो है वो मेक इन इंडिया कार्यक्रम का उद्देश्य विदेशी निवेश को आकर्षित करना है और घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देना है। इसे संभव बनाने के लिए उद्योगों की मांगों को पूरा करने में सक्षम कुशल कार्यबल आएगा, कार्यबल की आवश्यकता होगी और वो कुशल कार्यबल कहाँ से आएगा? कौशल भारत मिशन से आएगा और श्रम सुधारों से आएगा। ठीक है, तो अब इस प्रश्न में आपको किस प्रकार से इसकी निर्भरता है वो बतानी है। सबसे पहली चीज ये है कि इससे प्रतिस्पर्धा बढ़ रही है और वैश्वीकरण और बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण भारतीय उद्योगों की प्रतिस्पर्धात्मकता में सुधार करना महत्वपूर्ण है। लचीलापन, उत्पादकता और दक्षता को बढ़ावा देने वाले श्रम सुधार इसमें महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं। अगली चीज़ ये है कि लागत प्रभावशीलता होगी। अगर हमें विनिर्माण करना है, हमें मेक इन इंडिया करना है, तो उसमें क्या है, उसमें सबसे पहली चीज़ है कि श्रम लागत कम होगी। श्रम लागत को कम करने के लिए श्रमिकों का जो प्रशिक्षण है, जो आपका स्किल इंडिया है, वो एक बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा और इसके साथ साथ सुधार को बढ़ावा देकर, अनुपालन बोझ को कम करके, मजदूरी और लाभों को तर्कसंगत बनाकर और श्रम बाजार विनियमों को सुव्यवस्थित करके लागत प्रभावशीलता प्राप्त करने में हम मदद कर सकते हैं। इसके साथ साथ रोजगार सृजन करेगा कौशल भारत मिशन के द्वारा। जब स्किल्ड पीपल की डिमांड होगी, स्किल्ड पीपल की मांग होगी बाजार में और लोगों के पास स्किल होगी तो उनके पास रोजगार के अवसर भी प्राप्त होंगे और मेक इन इंडिया की सफलता लाखों भारतीयों के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने के पर भी निर्भर करती है और ये कुशल कार्यबल के घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दोनों तरह के निवेशों को आकर्षित करने की इसमें संभावना होती है। इसके बाद आप निष्कर्ष दे सकते हैं। निष्कर्ष में आप बताइए कि इसकी सफलता कौशल भारत कार्यक्रम और श्रम सुधारों पर बहुत अधिक निर्भर करती है। कौशल भारत कार्यक्रम एक कुशल कार्यबल सुनिश्चित करने के लिए आवश्यक है जो विनिर्माण उद्योगों की मांगों को पूरा कर सके, जबकि श्रम सुधार प्रतिस्पर्धात्मकता, लागत प्रभावशीलता और रोजगार सृजन को बढ़ा सकते हैं। साथ में ये पहल निवेश को आकर्षित करके और घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देकर मेक इन इंडिया के विकास और सफलता में महत्वपूर्ण योगदान दे सकती है। तो इस प्रकार आप अपने प्रश्न का निष्कर्ष दे दीजिए और आपका उत्तर कंप्लीट हो जाएगा।
अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न वर्ष 2014 का है, करीब 10 साल पुराना प्रश्न है और प्रश्न का स्तर भी वह ऐसा ही है, तो इसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है। प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पूंजीवाद ने विश्व अर्थव्यवस्था के अभूतपूर्व समृद्धि तक दिशा निर्देश किया है, परंतु फिर भी यह अक्सर अदूरदर्शिता को प्रोत्साहित करता है तथा धनवानों और निर्धनों के बीच विस्तृत असमानताओं को बढ़ावा देता है। इसके प्रकाश में भारत में समावेशी समृद्धि को लाने के लिए क्या पूंजीवाद में विश्वास करना और उसको अपना लेना सही होगा? चर्चा कीजिए। प्रश्न बहुत सिंपल, सीधे तरीके से बता रहा है कि पूंजीवाद में ये ये, ये कमियां हैं, मतलब ये अदूरदर्शी है, धनवानों को लाभ देता है, निर्धनों को हानि देता है, ऐसा इसके साथ होता है। और ये जानते हुए भी क्या भारत में ये समावेशी समृद्धि ला पाएगा? ठीक है, क्या हमें पूंजीवाद को फिर भी भारत में लाना चाहिए, उसे आगे बढ़ाना चाहिए? तो आपका जो प्रश्न है ना बेटा, बिल्कुल क्लियर है, सिंपल प्रश्न है। पहले आते भी आसान प्रश्न थे, सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाते थे। अभी प्रश्नों में जटिलता बढ़ गई है। हालांकि economy के अगर मेंस के प्रश्न आप देखते हो तो आप पाओगे वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन economy में नहीं पूछते हैं। अगर कभी बहुत मुश्किल से पूछा तो कोई एक क्वेश्चन डाल देते हैं, अदरवाइज economy के प्रश्न एक या दो से ज़्यादा कभी डिफिकल्ट नहीं होते। ठीक है, अब आप इतने प्रश्न लगाने के बाद, लगभग 12 वीडियोस देखने के बाद आप समझ गए होंगे कि प्रश्नों का स्तर कैसे कैसे अपग्रेड होता गया है। लेकिन आज भी अगर आप प्रश्न देख रहे हो और आपने थोड़ी सी तैयारी कर रखी है तो आप इसके उत्तर लिखने में सक्षम हो। ठीक है, तो अब आते हैं इस प्रश्न पर। आपको पहले सबसे पहले इंट्रोडक्शन में पूंजीवाद के बारे में बताना होगा। आप बताइए कि पूंजीवाद में क्या होता है। सब कुछ निजी हाथों में होता है, जिसमें जिसका उपयोग लाभार्जन के लिए किया जाता है। ठीक है, पूंजीवाद निजी संपत्ति, पूंजी के संचय, प्रतिस्पर्धी बाजार और मजदूरी आदि पर आधारित है। लाभ प्राप्ति ही पूंजीवाद का लक्ष्य है। अब बताइए कि पूंजीवाद किस प्रकार से जो है वो एक वर्ग को लाभ पहुंचाता है, एक वर्ग द्वारा ही नियंत्रित होता है, किस प्रकार वो असमानता, गरीबी को फैलाता है, इन सब चीज़ों पर आप चर्चा कर लीजिए। तो सबसे पहले आप बता दीजिए कि पूंजीवाद की अवधारणा किस पर आधारित है कि बाजार ही लोगों तक सामान जल्दी और कुशलता से पहुंचा सकता है और बाजार में अदृश्य हाथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा पाने के लिए चीज़ों को नियंत्रित करता है। जबकि हस्तक्षेप अर्थव्यवस्था ने उच्च आर्थिक लाभ दिए हैं, लेकिन वो न्याय संगत नहीं रहे हैं या अत्यधिक असमान समाज को बढ़ावा दिया है। जो gap between poor and rich है, जो अमीर और गरीब की खाई है, उसने वो हमेशा बढ़ी है पूंजीवाद की स्थिति में। ठीक है, इसके साथ साथ इसमें सामाजिक असमानता, धन और शक्ति का अनुचित वितरण, यानी कि कुछ लोगों के पास अधिक धन, कुछ लोगों के पास कम धन, बाजार एकाधिकार या अल्पाधिकार की प्रवृत्ति, साम्राज्यवाद, प्रतिक्रांतिवादी युद्ध और विभिन्न प्रकार के आर्थिक और सांस्कृतिक शोषण, भौतिकवाद, श्रमिकों का दमन, सामाजिक अलगाव और आर्थिक अस्थिरता जैसी समस्याएं हैं। इससे समाज में उच्च गिनी गुणांक होता है और इसके साथ साथ सामाजिक अशांति, व्यापक संकट, निम्न मानव विकास संकेतक जैसी समस्याएं पैदा होती हैं। तो ये सारी समस्याओं को एक पैराग्राफ में लिख दिया है और आप इसके साथ ये बताएंगे कि जैसे वित्तीय संकट आया तो पश्चिमी देशों ने अपनी बैंकिंग प्रणाली को हल्का सा रेगुलेट किया और उसके बाद फिर से उसको आगे बढ़ा दिया। ठीक है, इस <coughs> हल्के विनियमन के कारण क्या हुआ, बैंकों ने अधिक बैंकरों ने अधिक वेतन के लिए अत्यधिक जोखिम उठाया और अंत में प्रणाली के पतन का कारण बना, जो कि मुख्य अर्थव्यवस्था के से सड़क तक फैल गया और ऋण के ठहराव के कारण व्यापक संकट पैदा हुआ। ये वर्ष 2008 में आए वित्तीय संकट और बैंकिंग सेक्टर की जो बुरी स्थिति थी उसके बारे में है। ठीक है, पश्चिम में भी इन कमजोर क्षेत्रों की रक्षा के लिए श्रम और पर्यावरण के बारे में नियम होना जरूरी था। वे श्रम संबंधी नियम और पर्यावरण संबंधी नियम को बहुत अच्छे से लागू नहीं करते हैं। इसके साथ साथ पूंजीवादी मॉडल के तहत भारत में ज़्यादातर लोगों तक समावेशी तरीके से विकास पहुंचना संभव नहीं है। अर्थव्यवस्था का मिश्रित तरीका होना ज़रूरी है, जिसका मतलब है बाजार में सभी को उचित अवसर देते हुए समाजवादी मूल्यों को अपनाना। तो आपसे जब पूछा गया है कि क्या ये भारत के लिए बेहतर होगा, तो आप क्लियर कर सकते हो कि नहीं, भारत में हमें मिश्रित अर्थव्यवस्था पर ही जाना होगा, हमें बाजार को रेगुलेट करने वाली सरकार चाहिए ही होगी और वो सरकार ही बेहतर तरीके से चीज़ों को रेगुलेट कर पाएगी। इसके बाद आप निष्कर्ष दे दीजिए और बता दीजिए कि समावेशी विकास को प्राप्त करने के लिए अधिकतम लोगों के अधिकतम आर्थिक विकास को प्रदान करने के लिए पूंजीवाद को विनियमित करने की आवश्यकता है और दोनों पक्षों को संतुलित करने का विचार ही टिकाऊ विकास और समावेशी विकास को संभव बनाएगा। इस प्रकार आप अपना पूरा निष्कर्ष दे दीजिए। और ये जो प्रश्न थे ये आपके किस सेक्टर से आए हुए थे, ये सब आपके प्लानिंग और पॉलिसी रिलेटेड मैटर्स से आए हुए थे। तो इस प्रकार हम लोगों ने बहुत सारे बड़े सेक्टर्स कवर कर लिए हैं, कुछ एक या दो सेक्टर्स बचे हुए हैं, उनको भी हम अगले वीडियोस में कवर कर लेंगे। और इस प्रकार आपकी पूरी economy के 10 साल के पेपर आपके पास सॉल्व होंगे, उसका पूरा वीडियो होगा, पूरे आंसर्स डिस्कस्ड होंगे और आपकी तैयारी में मेरे हिसाब से ये बहुत हेल्पफुल होगा। धन्यवाद, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।